वेल्कम टू मैं चानल तो आज की टरू रीडिंग को टॉप्टिक है यह एक्स और उनकी किस तरीगी की फीलिंग्स है उनका क्या रिलाइजेशन है और वो क्या आगे चाहते हैं यहां पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं पाइल नमबर वन पाइल नमबर टू कॉप आप हीलि पर आपने बदेमन से चूज कर सकते हैं अगर आपने हीलिंग और इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं कि आपके एक्थरी ऑफ वांट एरीज दियो सजीटेरिस की एनरजी है नेक्स अरड डेविल के अरजी है नेक्स आरा आपके लिए तू ओफ सॉर्स नेक्स आरा यहां यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह चीज है कि आप दोनों का सेप्रेशन जो है वह इस बेस पर हुआ होगा जादा तरके इसमें जितने भी लोग आप लोग सुन रहे हैं व्यूवर्स हैं कि आप जो है वो एक long term commitment चाह रहे होगे आप जो है वो यह सोच रहे होगे कि आगे future जो है वो इस relationship का है या नहीं है आप जो है वो settle होना चाहते थे आप commitment चाह रहे थे लेकिन इस person की जो toxic हरकते थी कभी ज जादा प्यार लुटाना कभी जो है मैं तुम्हें पहचानता ही नहीं हूँ जो भी gender हो उसे साफ से सुनना तो वो चीज जो है वो आपको बहुत ज़दा चुभी आपको जो है वो बहुत ज़दा परिशान किया आपको ऐसा महसूस हुआ कि मेरी तो कोई value ही नहीं है और य आपकी intuition ने जो है वो जवाब दिया कि इतने सारे challenges या obstacles आ रहे है मेरी life में खासकर relationship में कि ये इनसान जो है वो मुझे कोई तवज्जो नहीं दे रहा है इंपोर्टन्स नहीं दे रहा है या दे रही है और इसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरे life में या मेरे मन में क्या challenges चल रहे हैं या मैं कैसा feel करता हूं या करती हूं इस वज़े से जो है आपने इस person को पीछे हमेशा से छोड़ा होगा अब आते है feelings पे कि वो किस तरीके से feel करते है feeling यह है यहाँ पर कि पहली चीज़ तो यह है कि एक अच्छे इंसान को जो है इस person ने खो दिया जो उस इंस आप superior ही थे एक तरीके से कहना कहा जाए लेकि उसके बावजुद जो है इस इंसान ने आपको नीचा दिखाने की कोशिश करी या एक immaturity वाली situation है कि प्यार तो करना है या यह कह सकते है जिन्दीगी में रहना है relationship भी रखना है लेकिन commitment नहीं देनी जम्मेदारी नहीं लेन आपने किया होगा जातर खेसिस में और यह पसंद आपको सच्चाई बताना चाहते है कि वह एकसेप्ट करना चाहते है कि वह immature थे उन्हें जो है जिन्दीगी की जादा knowledge नहीं थी वह जो है किसी के बहकावे में चल रहे थे अब यह friend circle हो सकता है हाला कि बोलना नहीं इनसान की जो है वो बात भी मानी है जिसके वज़े से इन्होंने नुकसान उठाया है आप एक एंप्रेस वाली energy में थे आप किसी के पीछे भागने वालों में से नहीं हो जो भी आपके gender हो कि आप किसी के पीछे पीछे भागोगे आपको पता है अपनी वर्थ क्या है और अला कि बोलना नीचे ऑकात वो समझा देते हो बिना कुछ करें भी कि थूं कहां पर लेवल पे हो देना तो वो यही चीज हुई है कि आपने इस पॉसन की इगो को जो है वो बर्स्ट कर दिया है या खतम कर दिया कि मेर से तो कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है मैं तो एक नहीं चार चार को घुमाता हूं तो सम्थिंग इस तरीके की टॉक्सिक और इमिचर वाइब मुझे यहां प कोई भी रिष्टा जो है अगर आपकी लाइफ में है मा बाप भाई बैहन दोस्ती प्यार मोहबद होना बनना वह सब जो है वह आप निभाने वालो वालों से नहीं हों यह मौका मिला यह टाइम पे पैसा जादा मिल गया तो आपने किसी को छोड़ दिया या यूज करा तो आपका ऐसा नेचर नहीं है इस person को अब ये समझ आ रहा है हाला कि काफी लेट है realization काफी लेट है ये चीज समझ आ रही है अब ये balance करना चाहता है harmony में आना चाहते हैं उन्हें मालुम है कि आप जो है वो उन्हें accept नहीं करोगे लेकिन फिर भी जो आप दोनों के बीच में लड़ाई जगडा हुआ होगा या एक तरीके से कुछ हद तक दुश्मनी सी बन गई होगी वो चीज को जो है वो खतम करना चाहते हैं वो ये नहीं जो है एक क्रूरता भी है दोना का डुआलटी है वो ही इंटिग्रेशन याइन्यांग वाली एनरजी है कि एक चीज अगर सचाई है तो जूट भी कहीं न कहीं exist करता है जैसे कहा जाता है हाला कि बोलना नहीं चाहिए कि अगर ईश्वर exist करता है तो बुरी जो है वो energy भी exist करती है तो उस चीज का एक balance है आपकी personality में कि आपको ये समझ आ गया है इस person को ये समझ आ गया है कि आपके साथ जो है वो mind games नहीं चल पाएंगी नहीं करनी चाहिए थी क्योंकि आप सबसे ज़्यादा समझदार हो intuitive हो और wise person हो आप से खेलना मतलब आग से खेलने वाली बात है और कहीं न कहीं इश्वर भी जो है इस person को अपनी life में खुश नहीं रख पा रहे हैं इसलिए नहीं रख पा रहे हैं क्योंकि इश्वर को भी ये बुरा लगा कि आपने एक अच्छे इंसान को जो है एक तरीके से इस्तमाल करने की कोशिश करी और कुछ चीज़ जो है हलाकि बोलना नहीं चाहिए फिजिकल चीज़ के लिए इस्तमाल करने की कोशिश करी होगी या कुछ जेस्चर्स हो सकते हैं सब के लिए नहीं होगे तो वो चीज़ से आपको तो जटका महसूस हुआ कि अरे कोई इनसान इतना भी गिर सकता है तो वो वाली चीज़ रही और इनके दिमाग में जो है जो उनका एट्मॉस्फेर बोल रहा है ये person बुरे नहीं थे लेकिन atmosphere जो बोल रहा है, environment जो बोल रहा है या जिस person के साथ ये दोस्ती रख रहे हैं, उनकी जो mentality है, वो ही जो है, वो इस person में आगी जैसे कहा जाता है ना कि कोईले के साथ अगर रहोगे तो आप भी काले ही हो जाओगे एक कहावत है, मैंने शायद words सही नहीं बोले हैं, तो कुछ ऐसा होता है, जैसे कोईले की दलाली में मुझ काला, I think यही होता है कि अगर बहुत सारे चोर हैं या क्रिमिनल्स हैं, उसके बीच में आप रह भी रहे और आपके साफ सुत्रे भी हो, तो भी आप में वो रंग आ ही जाएगा वो ही चीज यहां पे exist करती है, जो फुकरापन्ती होती है, या F-boy वाली situation होती है, वो चीज यहां पे exist करती है कोशिश करी होगी, आपने इस परसन को इंप्रूब करने की कोशिश करी होगी, वो चीज वो यहां पे हो नहीं पाई, चलिए देखते हैं कुछ और कार्स, हीलिंग तो यह पसंद हीलिंग चाहते हैं, जो लड़ाई जगडा है, वो जो है, मलब एक टॉकिंग टर्म्स पे यह पाई जा जाए, वो चीज यह चाहते है, आप अपने आपको तो हील और आप इस परसन को भी हील कर सकते हो, लेकिन आप ना बात करना चाहते हो, और एक तरी किसे आपके मन में यह ही है, इसे पर परशन मिलनी चाहिए, क्योंकि इस तक फील करते हैं, आप से मुवान नह नेक्स्ट आरा इनर चाइड तो प्लेफुल्स रिमाइड यू तो मेक टाइम तो इम्रेस यूर इनर चाइड प्लेइंग कीपस यूंग एठ हाट डू सम्थिंग सिली और फन बट स्टे से यह यही चीज है कि आप दोनों का इनर चाइड है वो जो है रेजोनेट किया था आप दोनों यह एक दूसरे को पसंद करते थे और बहुत अच्छी बॉंडिंग भी थी लेकिन उसके बावजुद अपनी हरकतों की वज़े से जो है सब कुछ जो है वो खतम किया है चलिए दे तो एसस करते हैं थागिए डियुद करते हैं यहां असी इनरजी है यहाँ पर बाटब कि अंचरा धान साथी, तो तो एसा बी महसूस करते हैं। Tayming जब को थाग फिरखन neural hrini, जेश्छ थो थाटा आप ने। siya तो था यहां पर issues you! और नेक्स आरहा आपके लिए यू टॉर्न मी आन तो कुछ ऐसी सिचुएशन भी थी उनके मन में और लास्ट में आरहा आपके लिए रिफलेक्शन, I know I am capable of so much more than I think और एक और देख लेते हैं I am reminiscent about our past and it is always with me तो वो जो आपकी past की memories है उसको जो है वो हमेशा याद करते हैं वो उनके दिमाग से कभी भी हट नहीं पाती है बार-बार उसी चीज़को वो repeat करते हैं अपने दिमाग में चलिए देखते हैं कुछ चांप्स ये परसन आपसे बातचीत करना चाहते हैं कोई message भेजना चाहते हैं यहां पर healing चाहते हैं परसन स्टार फिश आई है और एरीज एनरजी है इस परसन ने इगो में भी काम खराब किया होगा चलिए देखते हैं कोई सौंग आपके लिए माया मैनू जहसी मूवी का है और नेक्स आरा है गोजारिश गजनी मूवी का इस तरी के गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे इसी तरी की feelings आपके लिए फील करेंगे तो Pile No.1 यह थी आपकी reading उमीद करते हो आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरा content readings और energies अच्छी लगी है तो प्लीज इस चानल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें Thank You Number 2 अगर आपने विश्वाइजली को चूज किया या फिर आपका बदेमत इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं कि आपके एक्स आपके लिए किस तरी वर्वर एनरजी है नेक्स टार टावर स्कॉर्पिय एनरजी है नेक्स टार है Queen of Swords Libra Aquiles, Gemini नेक्स टार जस्टिस, Libra Energy और नेक्स टार है Queen of Pentacles Taurus, Capricorn, K国 और कॉछ और कार्ट्स भी देख लेते हैं नेक्स टार है Ace of Pentacles Maturity Ace of Swords Consciousness Knight of Cups Cancer Piscoscopic Energy Knight of Pentacles Slowing Down और नेक्स टार थ्री ओफेंटेकल्स गाइडस तो यहां पर टॉरस वोगों के प्रिकार्ण की एनरजी है यहां पर स्कॉर्पियों की और लीबरा एनरजी की बहुत जादा है तो जो आपके एक्स है आपका और इस परसन का सिप्रेशन हुआ है और सिप्रेशन की जो है वो भी हो सकती है कि कोई इंसान बीच में आ गया या दोस्तों ने जो है वो फालतु बखवास करनी शुरू कर दी किसी भी तरीके से हो सकती है इंटरफेरंस है यहां पे जिसकी वज़े से आप दोनों के बीच में जो है एक अलगाव हुआ है और आपने इस परसन को फूल तरीके से कट अफ कर दिया है यह परसन जो है वो एक समझदारी से उस सिचुएशन को टैकल नहीं कर पाया या कर पाई जो भी जेंडर हो इस वज़े से आप दोनों का separation हुआ है ऐसा नहीं है कि आपके मन में pain नहीं है या इस परसंद के मन में pain नहीं है ऐसा नहीं है लेकिन यहाँ पर यही चीज है कि कोई misunderstanding हुई है और बहुत बड़ी misunderstanding हुई है आपका कुछ और version है इस परसंद का कुछ और version है यहाँ पर यह चीज है तो क्यों हूँ ठीक है तो वह वाली situation है जिसकी वज़े से इस person की spiritual awakening हुई है काफी जादा जो है इस person ने inner work किया होगा और tower आया है तो tower जो है हमेशा हर चीज को एक unexpected ending कह सकते हैं किसी कारण से जो मैंने misunderstanding कही है उस कारण से जो है सब कुछ जो है वो खतम हुआ है आपने इस person क कर दिया होगा ब्लॉक कर दिया होगा ना अपनी information देना चाते हो ना इस person की शकल देखना चाते हो क्योंकि आपके जो उसूल थे life के उसके खिलाफ यह गए होगी ठीक हो सकता कोई gossip करी हो हो सकता आपकी personal life के बारे में कुछ बोला हो कुछ जो आप private रहना पसंद करते हो उस समय जो है इस person ने seriously कुछ सोचा ही नहीं या जैसे एक एक गाना है जगजीत सिंग का है काफी पुराना गाना है तेरे बारे में सोचा नहीं था चाहे देख लेना बहुत ही thoughtful है वही चीज यहाँ पे है कि ऐसा नहीं यह प्यार नहीं है लेकिन जब सही समय पे अगर आप सही efforts नहीं लगाते हो या आप सोची नहीं रहे हो किसी को जो है for granted ले रहे हो कि यह तो एम ही है हर समय आता ही रहेगा या जाता ही रहेगा तो वह इंसान जो है जब आपको छोड़कर चला जाता तब आपको उसकी कीमत समझाती है तो कुछ इस तरीके की यहाँ पर situation है नेक्स भी आपको दिया जाएगा आप उसको multiply कर सकते हो तो ऐसी energy थी और आपके अंदर एक gesture है एक kindness है arrogance नहीं है उसके बावजूद जो है इस person ने आपके साथ ऐसा किया जिसका उन्हें बहुत जादा बुरा लगता है या regret है गिल्ट भी कह सकते हैं यहाँ पर नेक्स टार है ace of coins ह और ace of swords है वो यह अब महसूस करते हैं कि आपको सचाई बताना ज़रूरी था और दूसरी चीज़ जो है वो बतानी चाहिए जो उन्होंने पहले नहीं बताई और दूसरी चीज़ आपको stability चाहिए थी वो इस person ने stability नहीं दी या अलग-अलग तरीके से behavior किया जिसकी वज़ सबको जो है वो खतम हुआ यह person आपको reconcile करना चाहते है proposal देना चाहते है और समय के साथ जो उन्होंने गलतिया किये उसकी माफी मागना चाहते है अब यह आपके उपर है कि आपको इस person के साथ आना है नहीं आना है आपके circumstances क्या है आप किसी और के साथ relationship में हो या यह person किसी साथ relationship है यह आप अपनी situation जानते होंगे कि यहां पर कुछ भी क्लियर नहीं है कि आप अपने relationship में हो या नहीं हो तो यह आपके उपर जो है वो युनिवर्स आपको guidance दे रहे है एक तिनके से कि आप अपना decision खुद जो है वो discernment के साथ लो अपने विवेक खुद यूज करो यहां पर यह चीज है लेकिन हाँ यह person reconcile करना चाहते है अपनी जिंदगी आपके साथ बाटना चाहते है अपने जो experiences है उसके साथ जो है आपके साथ बाटना चाहते है और उस चीज को feel करना चाहते है क्योंकि वो सफर कर रहे हैं उनको जो है एक तरी से punishment मिली है कि आपकी की जो है उन्हें बाद में पता चली जो की बहुत जादा समय के साथ जो है वो दूर है दूर नहीं कहना चाहिए लेट हो गया ठीक है वो वली situation है चली देखते हैं कुछ शौरकार्स पहला यह आ रहा है purity always trust in the purity of your heart look inside your heart and within in you will find the answer to your question यहाप यही चीज है कि आपने purity के साथ जो है वो एक जूट फरेब और बाकी जो गलत चीजे होती है वो सब करने की कोशिश करी जूट बोला है गॉसिप की है तो वो चीज इस परसन को नहीं पसंदा है नेक्स आरा wish wisely use your wishes wisely to manifest your heart desire and take practical step towards making your dreams come true तो यहाँ पर यही चीज है नेक्स आरा यहापर I still want to marry you तो यह reconcile करना चाह जाते हैं नेक्स आरा I stalk your social media बी पेशेंट I am afraid of commitment नेक्स आरा है रीकनसाइलेशन जन मेकिंग अमेंडमेंट्मेंट्मेंट्मेंट्स तो वो ऐसा चाहते हैं one-sided relationship तो relationship आपने निभाने की कोशिश करी इस परसन ने करी ही नहीं नेक्स आरा our bond is so strong and deep नेक्स आरा I am trusting the divine time while we both learn and heal नेक्स आरा साबोटाच I messed up everything up because I feel unworthy of your love यहाँ पर यही energy है कि यह परसन जो है वो महसूस कर चुके है या realize कर चुके है कि उन्होंने सब कुछ अपने हाथों से ही सब कुछ खराब किया है इसमें किसी और को blame करने का कोई बात बंती नहीं है चले देखते हैं कुछ charms यहाँ पर एक wheel of fortune है तो destiny में अगर आपको आना है एक दूसरे को जो कि जातार लोगों के लिए रीकंसाइलेशन वाली चीज है तो आप क्लेम कर सकते हो comment box में भी नेक्स चाहर है यहाँ पर टेड़ी बियर आया है तो यहाँ पर यह उड़के आया है I am so in love with you तो यहाँ पर यह एनरजी है कि यह person आपको यह कहना चाहते है यह bottle opener है तो आपके सामने अपने emotions को उजागर करना चाहते है नेक्स आ रहे है यहां पर जो है एक लीफ आई है और फ्लावर भी आया है तो यह वहाँ पर यही चीज है कि यह आपको गुलदस्ता देना चाहते है या कुछ इस तरी की चीज देना चाहते है चलिए देखते हैं कुछ सॉंग आपके लिए Come Away With Me, Nora Johns का है, एक ओए English गाना है, देख लिए न, next आ रहा है, तो इसमे रब दिखता है, और next आ रहा है, आपके लिए, तेरे बिना Guru मुवी का, तो इस तरीके गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीकी फीलिंग्स जो है, वो आपके लिए फील करेंगे, तो फाइल नमबर टू, ये थी आपकी रिडिंग, उम्मीद करते हूँ, आपको अच्छी लगी होगी, अगर आपको मेरा कंटेंट, रिडिंग्स और अच्छी लग रही है, तो फ्रीज इस चानल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, थाइंक यू,